आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है? How by how many methylene units do the formula of the first two members of homologous series of alkanes methane and ethane differ. तो हम पहले इसने पार्ट को देखते हैं, फिर सेकंड पार्ट पे बढ़ेंगे। तो हमें बताया गया मीथेन और ethane में और ethane में कितने CH2 यूनिट्स का अंतर है, ठीक है। तो आप लोग डायरेक्टली देख सकते हो इन दोनों में कितने कार्बन का अंतर है, एक, कितने हाइड्रोजन का अंतर है, दो। तो कितने यूनिट्स का अंतर आया, ऐसी एक यूनिट आ गई, पूरी की पूरी एक CH2 यूनिट का अंतर है। तो मेरा आंसर फर्स्ट पार्ट के लिए होगा वन यूनिट, ठीक है। इसके लिए आप लोग इस चीज़ को भी ध्यान रख सकते हो कि यार ये homologous सीरीज है। homologous सीरीज की प्रॉपर्टी होती है कि इसके दो कॉन्जिक्यूटिव मेंबर्स के बीच में एक यूनिट का डिफरेंस होता है, और मीथेन के बाद ethane आता है, ये दोनों कॉन्जिक्यूटिव होते हैं, इसीलिए इन दोनों के बीच में एक CH2 यूनिट का डिफरेंस होता है, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन में। Similarly by how many CH2 units do the neighbouring members ethane and propane differ from each other. तो आप लोग चाहो तो डायरेक्टली इसका आंसर यहाँ पे लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो इसका डायरेक्टली आंसर? वन यूनिट। कैसे बोल रहा हूं मैं वन यूनिट, सोचो जरा। सेम प्रॉपर्टी का यूज करके ethane के बाद propane आता है, यानी कि ये दोनों कंसेक्यूटिव हैं, और जब कंसेक्यूटिव मेंबर्स होते हैं homologous सीरीज के तो उनके बीच में वन CH2 यूनिट का डिफरेंस होता है। इसमें फिर से आप देख सकते हो C2H6 एंड इसके बाद आ रहा है C3H8। नोटिस करो इन दोनों में कितने कार्बन का डिफरेंस है, एक कार्बन और हाइड्रोजन दो हाइड्रोजन का डिफरेंस है। तो इन दोनों में दो CH2 यूनिट, मतलब ये एक पूरा CH2 यूनिट का डिफरेंस है। तो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर हो गए वन यूनिट्स। तो आई होप ये क्वेश्चन आप सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।